नमस्कार दोस्तों, हम देख रहे थे जिला दर्शन के अंदर 33 जिलों के 33 महत्वपूर्ण प्रश्न, यानी प्रत्येक जिले के टॉप 100 महत्वपूर्ण प्रश्न। अजमेर और अलवर दो जिले हमने देख लिए थे, जो क्लासें आपको मिल जाएगी राजस्थान जिला दर्शन प्रश्न उत्तर के नाम से जो प्लेलिस्ट बनी हुई है उसके अंदर दोस्तों। आज हमारा जिला रहने वाला है बांसवाड़ा जिला दोस्तों। कला संस्कृति हो, इतिहास हो, भूगोल हो, इनसे जुड़े हुए टॉप 100 क्वेश्चन इस क्लास के अंदर रहेंगे, इसलिए आप सभी साथी अंत तक बने रहें। एक बार सभी साथी इस क्लास को लाइक, शेयर और जो नए साथी जुड़ रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दोस्तों, बांसवाड़ा राज्य की नींव रखी किसने रखी? जगमाल सिंह ने। बांसवाड़ा राज्य की नींव जगमाल सिंह ने रखी। अगला क्वेश्चन है, बांसवाड़ा जिले का क्षेत्रफल कितना है? कितना है दोस्तों? पांच हजार पचपन वर्ग किलोमीटर। पांच हजार पांच हजार पचपन वर्ग किलोमीटर। अगला क्वेश्चन, गोठिया अंबा मेले का संबंध राजस्थान के किस जिले से? गोठिया अंबा मेला लगता है बांसवाड़ा में। कहां पर? बांसवाड़ा के अंदर दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चार है, मानगढ़ धाम का संबंध है। मानगढ़ धाम ये भी बांसवाड़ा में है दोस्तों। कहां पर है? बांसवाड़ा में। अगला क्वेश्चन है, मानगढ़ धाम मेला कब आयोजित होता है? मानगढ़ धाम मेला लगता है मार्गशीर्ष पूर्णिमा को, मार्गशीर्ष पूर्णिमा को दोस्तों। क्वेश्चन छह, केलापानी पवित्र तीर्थ का संबंध, केलापानी पवित्र तीर्थ का संबंध किससे? बांसवाड़ा से है दोस्तों। ऑप्शन चार सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सात है, कालिंजरा मंदिर का संबंध किस जैन तीर्थकर से है? कालिंजरा मंदिर का संबंध है वो है ऋषभदेव से, जैन तीर्थकर ऋषभदेव से दोस्तों। क्वेश्चन नंबर आठ है, ऋषभदेव जी मंदिर किस नदी के किनारे बना है? ऋषभदेव जी मंदिर किस नदी के किनारे बना हुआ है? हारन नदी के किनारे। किसके? हारन नदी के किनारे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर नौ, ब्रह्मा जी के किस मंदिर में आदमकद चतुर्मुखी मूर्ति विराजमान है? ब्रह्मा जी के किस मंदिर में है दोस्तों? छींच बांसवाड़ा के अंदर है यहां पर दोस्तों। क्वेश्चन नंबर दस, भगवती छिंचा देवी का मंदिर किस तालाब के किनारे स्थित है? भगवती छिंचा देवी का जो मंदिर है वो आबलनिया तालाब के किनारे है। ऑप्शन दो सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ब्रह्माजी मंदिर छींच की मूर्ति की स्थापना किस शासक ने की? किसने की थी दोस्तों? जगमाल सिंह ने। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, भगवती छिंचा देवी का मंदिर किसने बनवाया?
किसने बनवाया था? देवीदास ने। किसने बनाया था? देवीदास ने दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तेरह है, आर्थुणा के मंदिर का निर्माण किसने करवाया? आर्थुणा के मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? वागड़ के परमारू ने, वागड़ के परमारू ने दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चौदह है, आर्थुणा का प्राचीन मंदिर किस तालाब के किनारे? आर्थुणा का प्राचीन मंदिर किस तालाब के किनारे है? गंगेला तालाब के किनारे, गंगेला तालाब के किनारे। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, मंडलेश्वर मंदिर किस शैली में निर्मित है? मंडलेश्वर मंदिर है ये सप्ताइन शैली में है दोस्तों। किसमें है? सप्ताइन शैली में बना हुआ है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, कनपट्टे साधुओं का मंदिर, कनपट्टे साधुओं का मंदिर कहाँ स्थित है? कहां पर है? ये आना नहीं है, आर्थुणा में ये कनपट्टे साधुओं का मंदिर आर्थुणा के अंदर दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, लक्ष्मी नारायण मंदिर का निर्माण किसने करवाया? लक्ष्मी नारायण मंदिर का निर्माण करवाया था अनोप कंवरी ने, अनोप कंवरी ने दोस्तों। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन नंबर अठारह, आंवला एकादशी का संबंध किस भारतीय महीने से है? आंवला एकादशी का संबंध किससे है? चैत्र कृष्णा एकादशी से, आंवला एकादशी दोस्तों। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, उन्नीस नंबर है, गुणी के रणछोड़ राय का मेला कब भरता है? गुणी के रणछोड़ राय का मेला कब भरता है दोस्तों? कब भरता है? फाल्गुन शुक्ल एकादशी को, फाल्गुन शुक्ल एकादशी को दोस्तों। क्वेश्चन बीस, त्रिपुर सुंदरी मंदिर कहाँ स्थित है? त्रिपुर सुंदरी मंदिर कहाँ स्थित है? कहाँ पर है? तलवाड़ा बांसवाड़ा में, तलवाड़ा बांसवाड़ा के अंदर दोस्तों। क्वेश्चन इक्कीस, त्रिपुर सुंदरी माता की मूर्ति के मध्य में अंकित है, क्या अंकित है दोस्तों? श्री यंत्र है। क्या है? श्री यंत्र। ऑप्शन दो सही रहेगा। क्वेश्चन बाईस है, पांचालू की कुलदेवी, पांचालू की कुलदेवी है तुरताई माता। कौन है? तुरताई माता दोस्तों। क्वेश्चन तेईस, किस मंदिर में नवग्रह की मूर्तियां स्थापित है? नवग्रह की मूर्तियां किस मंदिर के अंदर है? सूर्य मंदिर में। किसमें है? सूर्य मंदिर के अंदर दोस्तों। ऑप्शन तीन सही रहेगा। क्वेश्चन चौबीस, गोटिया अंबा मेला कब भरता है? गोटिया अंबा मेला ये भरता है चैत्र अमावस्या को, चैत्र अमावस्या को। ऑप्शन दो सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, माही बजाज सागर बांध किस नदी पर है?
माही बजाज सागर बांध किस पर है? माही नदी पर है। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन छब्बीस, अब्दुल्ला पीर की मजार किस स्थान से संबंधित है? अब्दुल्ला पीर की मजार कहां पर है? भगवानपुरा के अंदर। अब्दुल्ला पीर की मजार भगवानपुरा में। ऑप्शन एक सही रहेगा यहां पे। क्वेश्चन सत्ताईस, बांसवाड़ा के शासकों की छतरियां स्थित है। बांसवाड़ा के शासकों की छतरियां स्थित है कहां पर? बाई तालाब में। कहां पर है? बाई तालाब के अंदर। ऑप्शन तीन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए। क्वेश्चन अट्ठाईस है, कागदी पिकअप बांध का संबंध किस नदी से है? कागदी पिकअप बांध का संबंध किस नदी से है दोस्तों? किससे है? कागदी से। ऑप्शन चार सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, बांसवाड़ा जिले क्षेत्र की प्रधान भाषा, बांसवाड़ा जिला है उसकी प्रधान भाषा है वागड़ी दोस्तों। कौन सी है? वागड़ी। ऑप्शन दो सही रहेगा यहाँ पे। क्वेश्चन तीस, बांसवाड़ा के किस शासक ने सर्वप्रथम अकबर की अधीनता स्वीकार की थी? सर्वप्रथम अकबर की अधीनता स्वीकार की थी बांसवाड़ा के प्रताप सिंह ने। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन इकतीस, अठारह सौ अठारह ईस्वी सहायक संधि का संबंध किस शासक से है? बांसवाड़ा के अठारह सौ अठारह में सहायक संधि अंग्रेजों के साथ हुई, उस समय शासक थे उमेद सिंह। कौन? उमेद सिंह। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन बत्तीस, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय बांसवाड़ा के रावल कौन थे? कौन थे? लक्ष्मण सिंह दोस्तों। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन जो बहुत एग्जामों में आया है, राजस्थान के एकीकरण के समय बांसवाड़ा के शासक थे। मैं अपनी मृत्यु पर मृत्यु वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूं। तो राजस्थान के एकीकरण के समय बांसवाड़ा के शासक थे कौन थे दोस्तों? कौन थे? चंद्रवीर सिंह थे। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन चौंतीस, मैं अपनी मृत्यु पर हस्ताक्षर कर रहा हूं, यह कथन किसने कहा? किसने कहा था? चंद्रवीर सिंह ने कहा था दोस्तों। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन पैंतीस, बांसवाड़ा प्रजामंडल की स्थापना किसने की? बांसवाड़ा प्रजामंडल की स्थापना किसने की? 1945 में भूपेंद्र नाथ त्रिवेदी ने। कब? 1945 के अंदर। ऑप्शन एक सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, बांसवाड़ा प्रजामंडल की स्थापना कब की गई? अभी बता दिया मैंने कब, 1945 में। ऑप्शन दो सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, मानगढ़ धाम हत्याकांड कब हुआ? मानगढ़ धाम हत्याकांड ये कब हुआ था? ये हुआ था 17 नवंबर 1913 को। 17 नवंबर 1913 को दोस्तों। क्वेश्चन आ रहा है अड़तीस, संप सभा की स्थापना किसने की?
संप सभा की स्थापना की थी गोविंद गिरी ने दोस्तों। ऑप्शन दो सही रहेगा। क्वेश्चन उनचालीस, राजस्थान की प्रथम महिला विधायक कौन बनी? राजस्थान की प्रथम महिला विधायक कौन बनी थी? यशोदा देवी बनी थी दोस्तों। ऑप्शन दो सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, हरिदेव जोशी का जन्म स्थल है। हरिदेव जोशी का जन्म हुआ था खांदू गांव के अंदर। कहां पर? खांदू गांव में। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन इकतालीस, लगातार दस बार विधानसभा चुनाव जीतने वाला मुख्यमंत्री कौन था दोस्तों? हरिदेव जोशी ही था। ऑप्शन चार सही रहेगा। क्वेश्चन बयालीस, राज्य का सबसे छोटा नगर, राज्य का सबसे छोटा नगर वो है बोरखेड़ा। कौन सा है? बोरखेड़ा है दोस्तों। ऑप्शन चार यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन तैंतालीस, राज्य का दक्षिणतम बिंदु है, राज्य का दक्षिणतम बिंदु है बोरकुंड गांव। कौन सा है? बोरकुंड गांव है दोस्तों। ऑप्शन दो सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, राजस्थान का सबसे लंबा बांध, राजस्थान का सबसे लंबा बांध है माही बजाज सागर बांध। ऑप्शन दो सही रहेगा। क्वेश्चन पैंतालीस, माही सुगंधा इसका संबंध किस फसल से है? माही सुगंधा इसका संबंध किस फसल से है दोस्तों? मक्का से। किससे है? मक्का से। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन छियालीस है, राजस्थान का दूसरा जलियांवाला बाग हत्याकांड किसे कहते हैं? राजस्थान का दूसरा जलियांवाला बाग हत्याकांड किसे कहते हैं? मानगढ़ धाम को कहते हैं दोस्तों। ऑप्शन दो सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, निम्न में से सर्वाधिक बांसवाड़ा में रहने वाली जाति, बांसवाड़ा में सर्वाधिक निवास करने वाली जाति है वो है भील जाति दोस्तों। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन अड़तालीस है, किस ब्रिटिश अधिकारी के कहने पर जलियांवाला बाग हत्याकांड की घटना घटी? किसके कहने पर? सटन के कहने पर। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन उनपचास, भक्त आंदोलन का संबंध किस जिले से है? भक्त आंदोलन का संबंध किससे है? बांसवाड़ा से है दोस्तों। ऑप्शन दो सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, सर्वोदय वाहक नामक समाचार या पत्रिका का प्रकाशन किसने किया? सर्वोदय वाहक पत्रिका किसने प्रकाशित की? ये की थी चिमनलाल मालोत ने। चिमनलाल मालोत ने दोस्तों। क्वेश्चन इक्यावन, शांत सेवा कुटीर का निर्माण किसने किया? शांत सेवा कुटीर का निर्माण किसने किया था? किसने किया था? चिमनलाल मालोत ने। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन बावन है, बांसवाड़ा जिले का लिंगानुपात कितना है? 2011 के अनुसार।
अब अगले जो क्वेश्चन आएंगे ना वो आपको जनगणना 2011 उठानी है, उसमें कितना है बांसवाड़ा जिले का लिंगानुपात? 980 दोस्तों, ऑप्शन तीन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, बांसवाड़ा जिले की जनसंख्या वृद्धि दर, जनसंख्या वृद्धि दर है छब्बीस दशमलव पांच जीरो प्रतिशत, ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन चौपन, बांसवाड़ा जिले की साक्षरता दर, बांसवाड़ा जिले की साक्षरता दर है छप्पन दशमलव तीन जीरो प्रतिशत, छप्पन दशमलव तीन जीरो प्रतिशत, ऑप्शन चार सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, बांसवाड़ा का शिशु लिंगानुपात जीरो से छह कितना है? कितना है? नौ सौ चौंतीस दोस्तों, ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन छप्पन, बांसवाड़ा जिले का जनसंख्या घनत्व कितना है? बांसवाड़ा जिले का जनसंख्या घनत्व कितना है दोस्तों? तीन सौ संतानवे। कितना है? तीन सौ संतानवे, ऑप्शन एक। अगला क्वेश्चन, आम पापड़ राजस्थान में किस जिले के प्रसिद्ध है? आम पापड़ है ना, ये राजस्थान में बांसवाड़ा के प्रसिद्ध है, ऑप्शन दो यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है, बांसवाड़ा जिले का देशांतरीय विस्तार कितना है? बांसवाड़ा का देशांतरीय विस्तार आपसे पूछा जा रहा है यहां पे कितना है? बांसवाड़ा जिले का देशांतरीय विस्तार ये रहा, चौहत्तर डिग्री से चौहत्तर डिग्री सैतालीस मिनट पूर्वी देशांतर, चौहत्तर डिग्री से चौहत्तर डिग्री सैतालीस मिनट पूर्वी देशांतर। अगला क्वेश्चन, निम्न में से बांसवाड़ा का उपनाम क्या है दोस्तों? जलमेलों की नगरी, थार का कुंभ, सौ द्वीपों का शहर, ये रहा बांसवाड़ा का उपनाम, सौ द्वीपों का शहर दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, माही नदी का उद्गम स्थान निम्न में से है। माही नदी का उद्गम कहां से होता है? मेहंद झील से होता है, राजस्थान से नहीं, मध्य प्रदेश से। क्वेश्चन इकसठ, माही नदी का राजस्थान में प्रवेश किस स्थान से होता है? माही नदी राजस्थान में प्रवेश करती है खांदू गांव से। कौन से गांव से? खांदू गांव से। ऑप्शन एक सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, कर्क रेखा को दो बार पार करने वाली नदी कौन सी है? यह कर्क रेखा कौन सी नदी है ये? ये माही नदी है दोस्तों, उल्टे यूं आकार के अंदर। ऑप्शन चार सही रहेगा। आगे चलिए, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से बांसवाड़ा को किस उपनाम से जाना जाता है? राजस्थान का अंडमान, गलियों वाला शहर, आदिवासियों का शहर दोस्तों, इस नाम से बांसवाड़ा को जाना जाता है और ऑप्शन तीन सही रहेगा। क्वेश्चन चौसठ, आदिवासियों की गंगा के उपनाम से जानी जाने वाली नदी कौन सी है? कौन सी नदी है? माही नदी है। ऑप्शन दो यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन पैंसठ, पातेला तालाब का संबंध किस स्थान से है? पातेला तालाब बांसवाड़ा में कहां पर है? कहां पर? तलवाड़ा के अंदर। कहां पर है? तलवाड़ा में। ऑप्शन दो सही रहेगा। क्वेश्चन आ रहा है छियासठ, सुजलाम सुफलाम क्रांति का संबंध किस नदी से है? सुजलाम सुफलाम, इस क्रांति का संबंध है माही नदी से। किससे है? माही नदी से। चार नंबर ऑप्शन। अगला क्वेश्चन, दक्षिणी राजस्थान की स्वर्ण रेखा के नाम से किसे जाना जाता है? दक्षिणी राजस्थान की स्वर्ण रेखा के नाम से किसको जाना जाता है? माही नदी को। ऑप्शन दो यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन अड़सठ, किस क्षेत्र को छप्पन का मैदान कहा जाता है? किस क्षेत्र को छप्पन का मैदान कहा जाता है दोस्तों? किस क्षेत्र को? माही बेसिन को कहा जाता है। छप्पन नदी नालों या छप्पन गांवों का समूह है, इस वजह से छप्पन का मैदान उसको कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, किस बांध का संबंध माही नदी से है? किस बांध का संबंध माही नदी से है दोस्तों? किसका है? कडाना बांध का। किसका है? कडाना बांध का। ऑप्शन एक सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, माही नदी की कुल लंबाई है, माही नदी की कुल लंबाई है कितनी है दोस्तों? पांच सौ छिहत्तर किलोमीटर। ऑप्शन दो सही रहेगा। क्वेश्चन इकहत्तर, बाई तालाब का निर्माण किस रावल की पत्नी ने करवाया? बाई तालाब का निर्माण करवाया था जगमाल सिंह की पत्नी ने दोस्तों। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन बहत्तर, राजस्थान का सबसे ऊंचा बांध, राजस्थान का सबसे ऊंचा बांध है जाखम बांध। कौन सा है? जाखम बांध। ऑप्शन दो सही रहेगा। क्वेश्चन तिहत्तर, माही बजाज सागर परियोजना का संबंध किन राज्यों से? माही बजाज सागर परियोजना ये राजस्थान और गुजरात की संयुक्त परियोजना है दोस्तों। ऑप्शन चार यहां पे सही रहेगा। समझ गए? राजस्थान का पैंतालीस, गुजरात का पचपन। आगे चलिए, माही बजाज परियोजना का शुभारंभ कब किया गया? कब किया गया था? उन्नीस सौ तिरासी के अंदर। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन पचहत्तर, माही बजाज सागर परियोजना में राजस्थान व गुजरात का अनुपात कितना कितना है? पैंतालीस अनुपात पचपन। ऑप्शन तीन यहां पे आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, कड़कनाथ योजना का संबंध किस पशु से है? कड़कनाथ योजना का संबंध है मुर्गी से दोस्तों। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन सतहत्तर, आदिवासियों का दूसरा कुंभ किस मेले को कहा जाता है? किसको कहा जाता है दोस्तों? दूसरा कुंभ कहा जाता है गोटिया अंबा मेले को। गोटिया अंबा मेला है ना, उसको। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन अठहत्तर, कुशलगढ़ प्रजामंडल की स्थापना कब की गई? कुशलगढ़ प्रजामंडल की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ बयालीस के अंदर। ऑप्शन चार सही रहेगा। क्वेश्चन सेवेंटी नाइन, कुशलगढ़ प्रजामंडल की स्थापना किसकी अध्यक्षता में की गई? कुशलगढ़ प्रजामंडल की स्थापना किसकी अध्यक्षता में? भंवरलाल निगम की अध्यक्षता के अंदर। तीन नंबर ऑप्शन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, चाप नदी का उद्गम स्थल है। चाप नदी कहां से निकलती है? कालिंजरा की पहाड़ी से, कालिंजरा की पहाड़ी से दोस्तों। क्वेश्चन इक्यासी, बांसवाड़ा डूंगरपुर के मध्य सीमा निर्धारण करने वाली नदी कौन सी नदी? माही नदी है दोस्तों। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन बयासी, किस सिक्कों का संबंध बांसवाड़ा से है? बांसवाड़ा के हैं सालिम शाही सिक्के, सालिम शाही सिक्के। ऑप्शन एक सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन का प्रारंभ किस जिले से किया गया? राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन का प्रारंभ किस जिले से किया गया? किस जिले से किया गया दोस्तों? किसे? बांसवाड़ा से। ऑप्शन दो सही रहेगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन का शुभारंभ कब किया गया? शुभारंभ किया गया था 15 अगस्त 2022 को, 15 अगस्त 2022 को दोस्तों। क्या सही है क्या? गलत है। 3 जून 2011 को किया गया था राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन का शुभारंभ। ऑप्शन एक सही रहेगा यहाँ पे। अच्छा क्वेश्चन ये। आगे चलिए, मक्का अनुसंधान केंद्र किस स्थान पर है? मक्का अनुसंधान केंद्र कहां पर है? बोखर गांव में। कहां पर है? बोखर गांव के अंदर। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन छियासी, त्रिपुरा सुंदरी माता किसकी कुलदेवी है? किनकी है दोस्तों? पांचालों की कुलदेवी है। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन एटी सेवन, देवझूलनी मेला कब भरता है? देवझूलनी मेला कब भरता है? कार्तिक शुक्ल एकादशी को, कार्तिक शुक्ल एकादशी को। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन आ रहा है अट्ठासी, बुढ़वा गांव का लेख किस सन में उत्कीर्ण किया गया है? बुढ़वा गांव का लेख किस सन में? 1817 के अंदर। ऑप्शन दो सही रहेगा। क्वेश्चन एटी नाइन, बुढ़वा गांव लेख को किसने उत्कीर्ण किया था? किसने किया था बुढ़वा गांव का लेख? गंधाक ने दोस्तों। किसने? गंधाक ने। ऑप्शन एक सही रहेगा। नेक्स्ट है, बुढ़वा प्रशस्ति को किसने लिखा था? लेख की बात नहीं है, बुढ़वा प्रशस्ति है, इसकी बात हो रही है तो इस, इसको लिखा था अस्तराज ने दोस्तों। किसने? अस्तराज ने। तीन नंबर ऑप्शन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। आगे चलिए, बांगड़ के परमार नरेशु का उल्लेख किस प्रशस्ति में उल्लेखित है?
बांगड़ के परमार नरेशु का उल्लेख किस प्रशस्ति में? आर्थुणा प्रशस्ति के अंदर। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन बानवे, बांसवाड़ा में गुहिल वंश की स्वतंत्र नींव कब रखी गई? बांसवाड़ा में गुहिल वंश की स्वतंत्र नींव कब? 1530 ईस्वी के अंदर। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन तिरानवे, तीर कमान कहाँ का प्रसिद्ध है? तीर कमान, तीर कमान है आपके चंदूजी गाड़ा का, चंदूजी गाड़ा का। ऑप्शन एक गांव है ये दोस्तों। क्वेश्चन चौरानवे, बिलेश्वर महादेव मंदिर का निर्माण किसने करवाया? बिलेश्वर महादेव मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? जगमाल ने दोस्तों। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन पंचानवे, बांसवाड़ा का परकोटा किसने निर्मित करवाया? बांसवाड़ा का परकोटा किसने बनवाया था? पृथ्वी सिंह ने दोस्तों। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन छियानवे, कांठल की गंगा के नाम से किसे जाना जाता है? कांठल की गंगा कौन सी नदी? माही नदी है दोस्तों। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन संतानवे, हैमिल्टन पुस्तकालय की स्थापना किसने की? हैमिल्टन पुस्तकालय की स्थापना किसने की थी? शंभू सिंह ने दोस्तों। किसने? शंभू सिंह ने। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन 98 है, सालिम शाही व लक्ष्मण शाही सिक्कों के स्थान पर कलदार रुपये का प्रारंभ किसने किया? किसने किया था? शंभू सिंह ने। ऑप्शन दो सही रहेगा। क्वेश्चन निन्यानवे है, किंग जॉर्ज फिफ्थ स्कूल की स्थापना किसने की? किंग जॉर्ज फिफ्थ स्कूल की स्थापना की थी पृथ्वी सिंह ने। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट है, कागदी नदी पर वायली ब्रिज का निर्माण किसने करवाया? कागदी नदी पर किसने करवाया था? पृथ्वी सिंह ने करवाया था। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। और इसी के साथ अजमेर, अलवर और बांसवाड़ा जिले दर्शन है, उसके क्वेश्चन होते हैं पूरे हमारे। प्लेलिस्ट बनी हुई है राजस्थान जिला दर्शन प्रश्न उत्तर के नाम से, वहां से जाकर एक एक क्लास को अटेंड कर सकते हैं। बाकी एक जानकारी, राजस्थान की भर्तियों में जीरो से हीरो अगर आपको बनना है, जीरो लेवल से आपको तैयारी करनी है, अपने एनसीईआरटी आरबीएसई नोट्स बनाने, तो उसको लेकर हमारी भूगोल की क्लासें चल रही है। प्लेलिस्ट है राजस्थान भूगोल कोर्स के नाम से, वहां पर क्लासें मिल जाएगी, उनको अटेंड करिए, अपने नोट्स बनाइए। एनसीईआरटी और आरबीएसई का संपूर्ण निचोड़ आपको देखने को मिलेगा। एक बार सभी साथियों से कहना चाहता हूं कि इस क्लास को लाइक, शेयर और जो नए साथी जुड़े हमारे साथ वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। आप सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।